क्रिकेट में अगर हैट्रिक लगाने वाले गेंद बाजों की सूची पर नजर दोड़ाई जाए तो वे एक नहीं अनेक है इसलिए रिकॉर्ड अब उतना प्रभावी नजर नहीं आता जितना की चार गेंदों में चार विकेट लेने वाला रिकॉर्ड प्रभावी नजर आत ये बाद साल 2013 की है जब हुसाइन UCB BCB 11 की और से अब हानी टीम के हिलाफ खेल रहे थे ये पारी का अंती मोवर्थ और गेंद बाजी फैक ने की जिम्मेदारी उन्हें दी गई हुसाइन ने पहली गेंद में विकेट ले लिया और दूसरी गेंद में विकेट नहीं ले पाए लेकिन अगली चार गेंदों में हुसाइन ने चार गेंदों में चार विकेट ले और उनका है रिकॉर्ड बन गया नमबर दो आंद्रे रसेल अब वस्ट इंडीज के भैतरी नोल राउंड डर्क लाड़ी आंद्रे रसेल को तो जरूर जानते होंगे रसेल ने वस्ट इंडीज एक और से खेलतों भारत एक इखलाफ चार गेंदों में चार विकेट चटकाए थे ये बात साल 2013 की है वस्ट इंडीज ए और भारते गिवीच बैंगलूरों में T20 मैच खेला जागा था रसेल ने भारते पारी के 19 में ओवर में चार भैतरीन भारते बल्लेबासों को चार गेंदों में आउट कर दिया था ये चार आउट होने वाले बल्लेबास कप्तान यूवराद सिंग केदार जाद अब नवानोजा और यूसूफ पठान थे और अब बात करते हैं नंबर एक की साल 2007 विश्व कप में दक्षिन अफ्रीका और श्री लंका के बीच खेले गई मैज में 210 रनों के लक्षे का पीछा करने उतरी दक्षिन अफ्रीका का स्कोर 46 वे ओवर में 206 पर 5 था और वे लक्षे के बहुत करीब नजर आ रहे थे लेकिन अगली दो गेंदों में दो विड़िक निकालते हैं लसित मलिंगा ने दक्षिन अफ्रीकों का बूरी तरह से जग जोर दिया था 43 वे ओवर में जब वे लुटे तो शूरू आ थी दो गेंदों में और दो विगखिन निकालते हुए चार गेंदों में विश्व क्रिकेट में संसरी मचा दी थी तो ये थे वो तीन गेंद बाल जिन्होंने चार गेंदों में चार विकेट चटकाए थे आपको कैसे लगे आप भी अपनी दाय रखेगा साथ ही आपके अपने चैनल हेड्लेंज स्पोर्ट्स को भी सब्सक्राइब कीजेगा